नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल the active Tarun में। मैं हूं आपका दोस्त तरुण और स्वागत करता हूं एक न्यूज अपडेट के वीडियो में, जो कि होने वाली है हमारी HDFC Nifty 500 multi cap 50 25 25 index fund के बारे में। फंड का नाम बहुत लंबा है, इसलिए माफ कीजिएगा, पढ़ने में थोड़ा समय लगता है। शॉर्ट में बात करूं तो HDFC Nifty 500 multi cap fund की, इसके बारे में न्यूज होने वाली है। लोग भैया परेशान है, इसके अंदर भी लोगों ने दबा के पैसा लगाया हुआ है, लेकिन Allotment नहीं मिल रहा है। तो भैया जितने भी हमारे भारतवर्ष के लोग हैं, उनके अंदर सबसे बड़ी खास बात यह है कि वो खुश भी बहुत जल्दी होते हैं और परेशान तो उससे भी ज़्यादा जल्दी होते हैं। तो अब उनकी परेशानी के कारण क्या है, उनका समाधान क्या है, उसी के बारे में बात करने वाले हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा दीजिएगा। साथ में थोड़ा सा इस फंड के बारे में बात करेंगे और बात करेंगे कि आपको एक कब तक मिलने वाला है। तो वीडियो के अंदर तक बने रहिएगा, छोटी वीडियो, ज्यादा लंबी नहीं है। सबसे पहली बात, HDFC Nifty 500 multi cap index fund जो है, ये एक index fund है, ओपन एंडेड फंड है। इसके अंदर आप जब मर्जी इन्वेस्ट करके जब मर्जी एग्जिट कर सकते हैं। किसी भी तरीके की वैल्यू वो आप इसमें पीरियड बेरिंग नहीं है कि आप भैया दो साल तीन साल के लिए आपको इन्वेस्टेड रहना है, आप इसके अंदर जब मर्जी इन्वेस्टेड कर सकते हैं। दूसरी बात, ये एक index fund है जो कि मार्केट का जो ये वाला इंडेक्स है, HDFC Nifty 500 multi cap 50 25 25 index fund, ये जो इंडेक्स है इसको ये फॉलो करता है। अब ये इंडेक्स क्या है? ये इंडेक्स है आपका कि ये मल्टी कैप कैटेगरी का ही इंडेक्स है, 500 कंपनियां लिस्टेड है, लेकिन 50% रहेगी आपका पैसा लार्ज कैप में, 25% मिड कैप में और 25% स्मॉल कैप में। ये इसका फिक्स है। अब हुआ क्या कि 6 अगस्त को ये लॉन्च हुआ था, 20 अगस्त को ये क्लोजिंग हो गई थी और 20 अगस्त को ये इसको जो थी लोगों ने इन्वेस्टमेंट करी थी उसकी Allotment होनी थी। लेकिन लोगों को हुआ क्या है, आज है 22 अगस्त और अभी भी किसी को Allotment नहीं हुई है। अब Allotment नहीं हुई है तो लोग सोचते हैं कि भाई पैसा फंस तो नहीं गया, किसी ने पैसा मार तो नहीं लिया, ऐसा तो कुछ नहीं है। देखिए सबसे पहली बात, ऐसा कुछ भी नहीं है, पैसा सुरक्षित है। जिसने भी इन्वेस्टमेंट करी थी उसको यूनिट जो है वो Allotment हो जाएगी, अभी नहीं हुई है लेकिन होना शुरू हो जाएगी। अगर किसी भाई को मेल आया है या पोर्टफोलियो में दिखना शुरू हो गया तो वो कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ में ये भी बताइएगा कि भाई Allotment हुआ था कितने रुपए पे हुआ है, दस रुपए पे भी हुआ होगा। तो अब इसकी जो लिस्टिंग की डेट है, अब लोग परेशान रहेंगे कि भैया लिस्टिंग कब होगी। तो इसकी जो लिस्टिंग है ना वो करीबन होगी 27 अगस्त को या 28 अगस्त को, 27 अगस्त या आपकी 28 अगस्त को इसकी लिस्टिंग हो जानी चाहिए। लेकिन क्योंकि भैया एचडीएफसी का ये फंड है तो ये भी लेट हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर ये सत्ताईस अट्ठाईस अगस्त की जगह पे इकतीस अगस्त को हो या एक सितंबर को हो तो इसमें टेंशन लेने वाली बात नहीं है। आप सोचे कि भैया परेशान हो कि हुआ नहीं, Allotment आ गई लेकिन दिख नहीं रहा, फिर लोग इसलिए परेशान रहेंगे कि पैसा बढ़ नहीं रहा है उसके अंदर या उसके एनएवी नहीं बढ़ रहा है। तो भाई परेशान होने वाली बात नहीं है, इन सब चीज़ों में समय लगता है। जितने भी बड़े म्यूचुअल फंड हाउसेज हैं उनका जो स्टॉक होता है या उनका जो फंड होता है वो जब मार्केट में लिस्ट होता है उसको प्रॉपर तरीके से शो होने में समय लगता है। तो इसके अंदर आपका जो पैसा है Allotment भी हो जाएगा सत्ताईस अट्ठाईस तारीख तक।
और आपका लिस्टिंग भी हो जानी चाहिए, जो रूल है। लेकिन लेट होगी कोई बड़ी बात नहीं है। जो ऐसी S B I innovative opportunity fund था उसके अंदर भी लोग परेशान है, वो भी हो जाएगा, उसमें भी कोई टेंशन लेने वाली बात है नहीं। अब बात करेंगे फंड कैसा है, तो देखिए फंड के बारे में मैंने ऑलरेडी पहले वीडियो बना रखी है, जिन भाइयों ने नहीं देखी वो जाके देख लीजिएगा, प्रॉपर बनी हुई ये वीडियो। ये मल्टी कैप कैटेगरी का फंड है, जिस भाई के पास मल्टी कैप फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं है उसी को इसके अंदर इन्वेस्ट करना है। और साथ में इसका एक भाई और लॉन्च हुआ है जो कि मिराई असेट वालों की तरफ से आता है, दोनों सिमिलर फंड है। अगर आपने Mirae asset multi cap fund के अंदर इन्वेस्ट कर दिया है तो आपको इसके अंदर नहीं करना है, और अगर आपके पास ऑलरेडी मल्टी कैप कैटेगरी का फंड है तो भी आपको इस फंड के अंदर इन्वेस्ट नहीं करना है, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। और अगर इसके अंदर कर दिया है तो कोई और मल्टी कैप नहीं खरीदना है, नहीं तो होगा क्या, ओवरलैपिंग हो जाएगी। बहुत सारे जो स्टॉक्स है ना आपके, वो दोनों सेम फंड्स में सेम रहेंगे, तो ना आपका पैसा ओवर, आप समझ लीजिए ओवरलैपिंग हो जाएगी, एक ही स्टॉक आप दो दो जगह खरीद लेंगे, तो इस चीज से बच के रहिएगा। और बात करें इसके दूसरे आंकड़ों की, तो एनएवी जो होने वाला है इसका है भैया दस रुपए पर, दस रुपए पे लॉन्च होगा और आपको Allotment भी दस रुपए पे होने वाली है। और दूसरे जो इसके बात करें रिटर्न्स वाला कितने होने वाले हैं, इसके जो रिटर्न्स होंगे, देखिए रिटर्न्स भी ना इसके करीबन करीबन अट्ठारह परसेंट से लेकर बीस परसेंट के आसपास मिल जाएंगे लॉन्ग टर्म में, अठारह बीस परसेंट के रिटर्न्स मिलेंगे लॉन्ग टर्म में। इसके अंदर फंड सुरक्षित है, लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छा है, कम से कम मिनिमम तीन साल के लिए भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, किसी भी तरीके की प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, ठीक है ना। तो देखिए इसी तरीके की जानकारी थी। अब वीडियो को विराम देते हैं और खत्म करते हैं, ठीक है ना। और एग्जिट लोड भी कम है और एक्सपेंसिव रेशियो भी इसका कम है, ये और बता दूं। तो वीडियो के अंदर कमेंट कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा मुझे, और अपना सपोर्ट कर दीजिएगा भैया। साथ में कुछ और पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं। जय हिंद।